हेलो एवरीवन, कैसे हो दोस्तों? तो अगर हम लोग किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम को अगर प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो हमारे पास कुछ चीज़ें होनी चाहिए। उस एग्ज़ाम का सिलेबस हमें अच्छे से पता होना चाहिए, फिर उसका जो एग्ज़ाम पैटर्न है वो भी पता होना चाहिए और साथ ही साथ पी वाई क्यूज़ और हमें उन क्वेश्चंस किस प्रकार के आते हैं उन उस एग्ज़ाम में ये भी अच्छे से पता होना चाहिए। हम लोग IIT JAM Mathematics की बात करने वाले हैं इस वीडियो में और उसमें ही स्पेशली हम लोग Ordinary Differential Equation की बात करेंगे आज के इस वीडियो में। IIT JAM Mathematics exam में आप जानते हैं कि जो Ordinary Differential Equation का सेक्शन है वो लगभग पूछा जाता है 12 से 14 मार्क के लिए, काफ़ी अच्छा वेटेज है। अब हम लोग ये देखेंगे कि इस टॉपिक में से कौन से ऐसे इम्पोर्टेंट पॉइंट्स है जहाँ से क्वेश्चंस हमेशा आते हैं इस एग्जाम में। कुछ कुल मिलाकर हम लोगों ने पांच टॉपिक्स में इस पूरे कोर्स को, इस पूरे सब्जेक्ट को हमने बांटा है और देखते हैं कि वहाँ से कितने क्वेश्चंस आते हैं हर साल। तो हम लोग वन बाय वन देखेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग पहले लास्ट लेटेस्ट पाँच ईयर्स का एनालिसिस करेंगे। तो इसमें आपको दिखाई देगा 2023 में हम लोगों ने ये कुछ पांच टॉपिक्स लिए हैं। First order first degree differential equation, general theory, linear differential equations, existence uniqueness and orthogonal trajectory, ये पांच टॉपिक्स। इसमें आप देखोगे कि 2023 में जो पेपर हुआ था उसमें जो हमारा फर्स्ट ऑर्डर और फर्स्ट डिग्री का डिफरेंशियल इक्वेशन, यहाँ से तीन क्वेश्चंस, जनरल थ्योरी से कोई क्वेश्चन नहीं आया था, रॉन्स्कियन वगैरह हम लोग उसमें इंक्लूड कर देते हैं, कोशी आइलर इक्वेशन है, तो इसमें हमारे पास कोई क्वेश्चन नहीं था। linear differential equation में दो क्वेश्चंस थे और एग्जिस्टेंस यूनिकनेस के ऊपर कोई क्वेश्चन नहीं, ऑर्थोगोनल ट्रेजेक्टरी के ऊपर एक क्वेश्चन। ऐसे हमारे पास क्वेश्चंस आए थे इस बार एग्जाम में। 2022 में अगर बात करेंगे तो दो questions first order first degree, general theory से दो क्वेश्चंस, linear differential equation से चार क्वेश्चंस, अगेन एग्जिस्टेंस यूनिकनेस से जीरो और फिर ऑर्थोगोनल ट्रेजेक्टरी से एक क्वेश्चन। अगर आप ज़रा ऑब्जर्व करोगे तो ये 2021 का एनालिसिस है, यहाँ पर मात्र एक एग्जिस्टेंस यूनिकनेस के ऊपर एक क्वेश्चन आया था, तो फिर ऑर्थोगोनल ट्रेजेक्टरी के ऊपर कोई क्वेश्चन नहीं था। 2020 में पांच questions first order first degree differential equation के दो क्वेश्चंस, यहाँ पर linear differential equation, existence uniqueness again zero, orthogonal trajectory again zero. अगर हम लोग बात करेंगे तो यहाँ पर ये पहले लेटेस्ट पाँच ईयर का एनालिसिस है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो फर्स्ट ऑर्डर और फर्स्ट डिग्री के डिफरेंशियल इक्वेशन है इनको काफ़ी वेटेज दिया गया है इस एग्जाम में।
साथ ही साथ आप देख सकते हैं कि linear differential equations को भी काफ़ी वेटेज है, जनरल थ्योरी को भी वेटेज दिया जाता है। एग्जिस्टेंस यूनिकनेस को वेटेज कम है। आज तक कुल मिलाकर दो या तीन क्वेश्चंस पूछे गए हैं इस टॉपिक के ऊपर, ठीक है। लेकिन आने वाले समय में ये टॉपिक इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो हम लोग इसको भी इंक्लूड कर लेते हैं, है ना। और फिर ऑर्थोगोनल ट्रेजेक्टरी के ऊपर अगर आप देखोगे तो एक आध क्वेश्चन मिलेगा आपको हर बार, ठीक है। यहाँ पर हालांकि नहीं दिखाई देगा, लेकिन अगर आप ये पीछे भी कुछ एनालिसिस देखोगे 2017 से 2011 तक, तो एक एक दो एक ज़ीरो ज़ीरो इस प्रकार के क्वेश्चंस आपको दिखाई देंगे। एक आध क्वेश्चन आपको ऑर्थोगोनल ट्रेजेक्टरी के ऊपर मिलता है, है ना। फिर एग्जिस्टेंस यूनिकनेस के थ्योरम के ऊपर यहाँ पर भी आपको एक क्वेश्चन दिखाई देगा। तो कुल मिलाकर दो ही क्वेश्चंस पूछे गए हैं, दो या तीन questions. First order first degree का differential equation काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएगा हमारे एग्जाम के लिए, क्योंकि यहाँ से लगभग हर बार मिनिमम दो क्वेश्चंस आते हैं। जनरल थ्योरी के ऊपर एक आध क्वेश्चन फिक्स्ड है और linear differential equation के ऊपर दो या तीन क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। सिमिलरली यहाँ पर देख सकते हैं ये 2005 तक का एनालिसिस है। तो मोटा मोटा चीज़ हमने ये समझ लिया कि first order first degree differential equations हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, जनरल थ्योरी इंपॉर्टेंट है, linear differential equations and orthogonal trajectory. अभी के लिए तो इसको हमारे पास उतना वेटेज नहीं है, लेकिन आने वाले समय में इसको भी वेटेज मिलने वाला है। तो ये था कुछ Ordinary Differential Equation का analysis in IIT JAM Mathematics examination. बाकी सब्जेक्ट का भी एनालिसिस किया होगा, जैसे कि लीनियर अलजेब्रा का विकास सर ने करके रखा है, तो आप वो भी देख सकते हैं। बाकी सब्जेक्ट का भी आप देख सकते हैं, ठीक है। और इसी के फिर इसी के अकॉर्डिंग अपनी प्रिपरेशन जारी रखिए, देखिए कि कहाँ से कितने क्वेश्चंस आते हैं, कौन से पॉइंट्स इंपॉर्टेंट हैं, अच्छे से उन्हीं को प्रिपेयर करिए। और फिर हमारी जब आ, ये प्रिपरेशन अच्छी हो जाएगी तो हमारी रैंक अच्छी आ जाएगी, और रैंक अच्छी आ जाएगी तो हमें आईआईटी अच्छी मिलेगी, ठीक है। तो इसी के साथ आज के इस वीडियो में हम लोग यही रुकते हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही था दोस्तों। Thank you everyone and happy learning.